तो अभी रिसेंट टाइम में पूरे क्रिकेट कम्यूनिटी में जो वाइरल टॉपिक है ना वो है रोई शर्मा व्राद कोली और उनके साथ दे लेजेंड कपिल देब के साथ जो रिसेंट टाइम में बाते को लेकर बहुत कुछ हो गया है ना उसके उपर हम थोड़ा सा लेकर मुझे ऐसा लगता है अभी कि वीडियो मुझे बनाना ही पड़ेगा और मैं वीडियो बना रहा हूँ अभी रिसेंट टाइम में तो आपना टोटल कॉंसेप्ट को समझेओ कि क्या क्या हुआ हुआ है एक दम पहले से लास्ट तक तो एबीपी नियूस का एक बहुत ह टीम में जगा मिलना लाजमिये तूस जगा पर कपिल जग सर्व मंदब एक पॉइंट अव व्यू पर बताता है कि अगर रवीजंद रश्मीन जैसा टेस्ट का सबसे बहतरिन खिलारी जो कि वर्ड में सेगेंड रैंकिंग भी होल्ड करता है तो वो अगर टीम से ड्रॉफ तो इनके लिए और रिस्पेक्ट मैं बता रहा हूँ तो वो रोहिश्रमा से कोश्चन करता है कि जो जो बड़ा बड़ा एक्सपर्ट लोग है न वो बता रहा है कि कोहली को किया टीम में रखा जाए आप लोग का इसके उपर पॉइंट अव्यू क्या है तो रोहिश्रमा पता है कि expert कौन लोग है मतलब और डाएडेक ऐसा बता है और रोई श्रमा भाई मतलब बहुत ज शिंद कर लेнов्ध किया एक नाम लेता है और जगह पर बहुत सानल सिंह को दियालर के सबसे सोफे कि अगेंस में ठीकिए हमारे लिए कोई दिफिल दी है कि हम बाहर दार कुछ नहीं है और यह एक्सपर्ट लोग मुझे पता नहीं कौन है एक्सपर्ट क्यों पूरा जाता है मुझे वो नहीं समझता है कपिलपाजी नहीं कहा यहीं देखे वहार से पाहर जाने को पता नहीं सब्सक्राइब लिखिर पता नहीं पता नहीं चल रहा है तो इस लीए बहार क्या हमारा है, उन्दर नहीं जयादा हुँप्रोंट्न है अंदर छो हो रहे हमारे लिए उन्दर ज़्ञार इन्दर भी बात करते हो, फो इस हम उपर भी कर्षा होगा है तो यह हमेशा हमें जहां मेरत है, जब आप ऐसे कमेंट बहार निकल रहे तो यह ज क्वेर निवे विए और निवेटी देखे एक प्लेर को बैग्वेटे और इस मेरे जाद हुआ है, एक्षोयज डाट के साथ हुआ है, उसमें कोई नहीं बात नहीं है जब कोई प्रेयर कंसिजिटिन इनने सालों से अचा करते आरे तो एक दो फॉंप एक दो सीजिश या एक हाथ सालत में वह अन देखा नहीं होना चीजिए उसको कम्प्रीटली समझने में ताइम बदते हैं लोगों बट हम लोग जो अंदर है तीम के अंदर और जो टीम चला तो यह बताने के बाद आता है सबसे बड़ा कुश्चिन जो की मैं एज व्राठ कोली फैन की तहत आप लोगों के सामने बताना चाहूंगा की व्राठ कोली को लेकर इतना कुश्चिन क्यों आ रहा है जो खिलारी 14 साल से इंडिया को प्रोटेट करते हुए आ रहा है आप स्टैक्स उठा कर देख सकते हो कि जब यह सब खिलारी का नामू निशान नहीं था जो जो खिलारी को लेकर बता रहे हैं कि इनको चांस दे दो उनको चांस दे तो वो सब खिलारी का नाम वो निशान नहीं था तब जब विडाट कोहली द लेजेंड बन गया है आप डिसेंट टाइम में तो बताने की बात नहीं है लेकिन 14 सालों से एक खिलारी ऐसी तरीके से इंडिया को सर्फ करते हुए आ रहा है और अभी फैंस लोग बता रहा है क्या कि एक साल देर साल अच्छा नहीं गाया है तो इसी की वाइस उनको डॉप कर दो तो यह क्या कोई बात होता है मतलब आपको भी समझेना पड़ेगा कि उनका जो टी-टी का एवरेज है ओडिया इंडियान सर्किट में ऐसा एक खिलारी उभर कर आएगा दो जो की 17 सेंचुरी लगा देगा मतलब अभी रिसेंट टाइम है क्या ओड़ा है कि विराट कोली से हम एक्सपट कर रहे है कि उनका 71 नमबर का सेंचुरी आ जाए लेकिन वो नहीं आ रहा है तो आप थोड़ा सा स है कि उनको चांस देना चाहिए और डिफिनेटली उनको चांस मिलेगा क्योंकि रोई शर्मा शीदे तोर पर बता दिया है कि उनके माइन में और राहुल रविर के माइन में जो में टॉपिक है कि वराट कोली बड़ा खिलारी है उसके मुताबिक उनको चांस दिया जाएग यहां पर management चाहता है कि राट कोली खेले गा और वियाट कोली लॉंग टम के लिए इंडिया के सोच में है और मुझे ऐसा नहीं लगता है कि भाई मैं डेफिनले बता रहा हूँ मैं एक बहुत बड़ा विराट गोली का फैन हूँ ठीक है इसमें बगाने के बात नहीं है मैं आप सभी लोग को बताऊंगा कि ट्रोल करो ठीक है कोई भी प्रॉब्लम नहीं है लेकिन सोच सम जब खड़ाब समय आया है ना तो आप लोग साथ छोड़ दे रहे हो तो यह कैसे होगा आप उनको सपोर्ट करो भाई हां मतलब प्रॉब्लम हो रहा है लेकिन उनको भी सॉल्व करा जा सकता है और इसी की बजाए से मैं आप सभी लोग को बताऊंगा कि आप सभी लोग का मतलब मेरा जो राय था मैं आप सभी लोग को बता दिया क्योंकि एक दिर साल रन ना आने से कोई बड़ा खिलारी खड़ाब नहीं हो जाता और मैं डेफिनेटली एक बात बताना चाहूंगा कि मैं डेफिनेटली चाहूंगा कि दीपक खुड़ा सूर्या कुमार यादा करें एक आप बंद कर दो यह सब मतलब मुझे ऐसा लगता है तो आप सभी लोगा क्याल आए होगा कमेंट बताओ मुझे पता है कि आप लोग भाई कुछ भी बता दे सकते ओं इस कमेंट बॉक्स नुए तो मैंस लूँ गा विराट लिकोंता हिये तो मैं भी सुन लोगा ऐ झाल झाल